नमस्कार दोस्तों, Gyan Mind में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गाइस अगर आपके फ़ोन में भी सोनी एल Sony Liv एप्लीकेशन है वो ओपन नहीं हो रही है, ठीक है ना। मतलब जब भी हम Sony Liv एप्लीकेशन को ओपन करते हैं डायरेक्टली बैक आ जाती है या फिर कुछ दूसरा प्रॉब्लम आता है, लेकिन हमारे फ़ोन में जो है Sony Liv एप्लीकेशन नहीं चल रही है, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि Sony Liv एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में नहीं चल रही है, हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस जब भी हमारे फ़ोन में कोई एप्लीकेशन नहीं चलती है तो यहाँ पर तीन चार प्रॉब्लम रहती है जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में एप्लीकेशन ओपन नहीं होती, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो क्या करना होगा, इंटरनेट कनेक्शन हम चेक करेंगे, हमारे एप्लीकेशन को प्रॉपरली इंटरनेट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये सबसे पहले हम चेक करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड से सबसे पहले यहाँ पर हम डेटा चेक करेंगे और यहाँ पर हमारा नेटवर्क चेक करेंगे। अगर नेटवर्क कंप्लीट है और डेटा भी कंप्लीट है तो आपको क्या करना होगा, एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करना है और उसके बाद फ्लाइट मोड को ऑफ करना है, ठीक है ना। फ्लाइट मोड ऑन ऑफ करने के बाद इंटरनेट की स्पीड बढ़ जाएगी, मतलब स्पीड बूस्ट हो जाएगी। उसके बाद एप्लीकेशन को ट्राई करके देख लेना है। अगर फिर भी एप्लीकेशन ओपन नहीं होती है तो जो सेकंड प्रोसेस है वो क्या करना होगा, एप्लीकेशन को अपडेट करना है, ठीक है ना। तो हम जाएंगे प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च करेंगे Sony Liv, Sony Liv search करेंगे, उसके बाद एप्लीकेशन आ जाएगी। अब आपको देखना है यहाँ पर कि अपडेट तो नहीं आया। यहाँ पर हमारे एप्लीकेशन में अगर अपडेट आया होगा तो यहाँ पर अपडेट लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, अगर अपडेट नहीं आया होगा तो यहाँ पर ओपन लिखा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, अपडेट आया हुआ है तो हम अपडेट पर क्लिक करेंगे। अपडेट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर जो गाइस ऑटोमेटिकली यहाँ पर डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगी, अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और गाइस कुछ ही सेकंड में यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन अपडेट हो जाएगी। उसके बाद हमारी प्रॉब्लम जो रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन गाइस आपने अपडेट कर लिया उसके बाद भी ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में आ रही है या फिर आपके एप्लीकेशन के अंदर अपडेट ही नहीं आया, मतलब अपडेट ऑलरेडी अपडेटेड है, एप्लीकेशन अपडेट नहीं आया, फिर भी एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है, तो हम क्या करेंगे, हमारे फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे, ठीक है ना। हमारी फ़ोन की सेटिंग ओपन करेंगे, नीचे की साइड में जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला, तो ये वाला ऑप्शन मिलेगा, देख तो ऐप्स वाला ऑप्शन, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स, तो आपको क्या करना होगा, मैनेज ऐप्स को ओपन करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस यहाँ पर जो आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी सभी यहाँ पर एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ से गाइज आपको Sony Liv एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है, ठीक है ना। अगर इस एप्लीकेशन इस लिस्ट के अंदर नहीं मिलता Sony Liv तो ऊपर की साइड में सर्च भी कर सकते हो, यहाँ पर आप जो है Sony Liv को सर्च कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर Sony Liv को सर्च करेंगे, उसके बाद आ जाएगी एप्लीकेशन, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइज क्या करना होगा, सबसे नीचे की साइड में ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा वाला, तो हम क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद डिलीट ऑल डेटा वाला ऑप्शन आएगा तो यहाँ से ओके कर देना, ठीक है ना।
ओके करने के बाद यहाँ पर सोनी लिव का जितना भी डेटा रहेगा सभी डिलीट हो जाएगा, साथ ही में अकाउंट भी यहाँ से जो है लॉग आउट हो जाएगा, ठीक है ना। सोनी लिव का जो भी अकाउंट रहेगा वो भी लॉग आउट हो जाएगा। तो अब आपको एप्लीकेशन को ओपन करके देखना, आपका जो एप्लीकेशन रहेगा वो हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा, मतलब आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। आपको फिर से अपना अकाउंट जो लॉगिन करना है उसके बाद एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे। तो देख सकते हो हमारी जो एप्लीकेशन है यहाँ पर सक्सेसफुली जो ओपन हो चुकी है। तो इस तरह से गाइस अगर आपके फ़ोन में भी सोनी लिव एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।